नमस्कार, मैं अदिति ओझा और आप देख रहे हैं khabar fast का डिजिटल प्लेटफॉर्म। 8, 9 और 10 सितंबर को दिल्ली में G20 summit की बैठक होने वाली है। इस बैठक में कई देशों के प्रतिनिधि हिस्सा लेंगे। इसको लेकर प्रशासन ने अपनी पूरी तैयारियां कर ली हैं। ऐसे में क्या कुछ खुला रहने वाला है और क्या कुछ बंद रहने वाला है, इसी पर आज हम आपसे चर्चा करेंगे। इन तीन दिनों के लिए दिल्ली में सार्वजनिक अवकाश की घोषणा की गई है। दिल्ली सरकार ने इसको लेकर अधिसूचना जारी की है, जिसमें बताया गया है कि दिल्ली के सभी स्कूल, कॉलेज के साथ-साथ कई मेट्रो स्टेशन बंद रहेंगे। इसके साथ ही दिल्ली के सरकारी और प्राइवेट ऑफिसों को भी बंद रखा जाएगा। स्कूल और कॉलेज की तरह सभी सरकारी और प्राइवेट ऑफिस 8, 9 और 10 सितंबर तक बंद रहेंगे। सभी कर्मचारियों को वर्क फ्रॉम होम करने के लिए कहा गया है। वहीं G20 की बैठक के दौरान शहर में भारी वाहनों की आवाजाही पर प्रतिबंध रहेगा। दिल्ली सरकार ने नोटिफिकेशन में कहा है कि दिल्ली डिस्ट्रिक्ट के अंदर आने वाले सभी कमर्शियल बैंक और उनसे जुड़े ऑफिसेस 8 सितंबर को बंद रहेंगे। जिन दफ्तरों में शनिवार और रविवार का अवकाश नहीं रहता, वे दफ्तर भी 9 सितंबर और 10 सितंबर को बंद रहेंगे। इनके अलावा नई दिल्ली पुलिस डिस्ट्रिक्ट में आने वाले दुकानें भी 8 से 10 सितंबर तक बंद रहेंगी। केंद्र सरकार ने सभी मंत्रालयों और विभागों को जारी आदेश में कहा है कि वृहद पैमाने पर आयोजन और इंतजाम के मद्देनजर G20 शिखर सम्मेलन के अवसर पर दिल्ली में स्थित केंद्र सरकार के कार्यालयों को 8 सितंबर से 10 सितंबर तक बंद रखने का निर्णय लिया गया है। आदेश में कहा गया है कि शिखर सम्मेलन में कई राष्ट्रों और सरकारों के प्रमुख तथा अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के प्रमुख भाग लेंगे। गौरतलब है कि भारत G20 शिखर सम्मेलन की मेजबानी कर रहा है और मुख्य कार्यक्रम 9 से 10 सितंबर को दिल्ली में होगा। शिखर सम्मेलन में 29 देशों के प्रमुख के साथ-साथ यूरोपीय संघ के शीर्ष अधिकारी शिरकत करेंगे। इसके साथ ही आमंत्रित अतिथि देशों और 14 अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के प्रमुख के भी इसमें भाग लेने की संभावना है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और वीडियो के साथ। तब तक जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए khabar fast का डिजिटल प्लेटफॉर्म। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और khabarfast को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।